मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे बहुत बड़ा सप्राइज दिया है फेमिना ने मुझे पता नहीं था कि इस साल मैं नॉमिनेटिड हूँ इसलिए मुझे इन्वाइट मिला है इन्वाइट तो हमेशा मिलता है लेकिन जढ़ी था कि अधुने तो हमेशा मिलता है तो बड़ी खुशी की बात होती है मुझे मैं बहुत ही एक्साइट हूँ मुझे नॉमिनेशन मिला है ये मेरे लिए बहुत ही mã में बढ़ी बड़ी थाप Nä只 PhD मेरे साथ जो नॉमिनीज हैं, वो बहुत ही सुन्दर प्रोफेशनल सिंगर्स हैं, उनके साथ मेरा नॉमिनेशन हो रहा है, मेरे लिए एक एहम बात है, तो मैं उन सभी को शुक्रियादा करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे उनके लेवल तक उपर बुलाया और मैं उनको कॉंग्राजूलेट भी करना चाहूंगी. मुझे लगता है कि हर एक नॉमिनी को अपने काम पर अभिमान होना चाहिए, क्योंकि आज लोग हमें जानते हैं क्योंकि उन्हें हमारा काम पसंद है, तो अगर हम हमारे पैशन और काम को न्याय देते रहें और प्यार करते रहें अपनी कला से, तो जीवन बहुत सुंदा कि अपरिणक कर लाक लोगता है कि अज यदुप लिखेंटी काम पर अचैंद मुझे लगता है कि मूझे लोग आते हैं और वो भी हमें बताते हैं कि उनका जीवन कितना सुंदर है और कितना इंस्पाइरिंग है Thank you मेरे upcoming projects बहुत ही अच्छे हैं और काफी सारे हैं मेरी एक film रिलीज हो रही है जिसका नाम है कट्सा लिंबू वो मराथी फिल्म है वो ऑगस्ट में आएगी उसके पहले गोविन निलानी जी की फिल्म है टी नाम है उसका वो भी आएगी 8th of September is a very very important day for me because Sunny Deol sir के साथ मेरी फिल्म है Poster Boys वो रिलीज होगी जिसके निर्देशक है श्रेयस तर्पदे there is one more film with Naseer sir which is called कुछुमीदेस and there are many more projects which are in the pipeline and which I am shooting for thank you जी जैसा आप बोले जी जैसा आप बोले हुआ ol I am I the first person here Feminine Womens Achievers Award is a wonderful award because it is is something that focuses specifically on women and I think there is not enough being done, there are achievers all across and women are doing so much but there is not enough being spoken about, so I am very glad that Femina being such a leading publication is doing so much, it is wonderful, I am very very happy to be here, thank you I think leaders from all walks of life, whether it be sports, art, entertainment, other professions all the achievers are nominated today and I am really looking forward to see who wins I am just in 2017, thank you thank you thank you thank you